प्रियांग सब्सक्राइब भारत बंद की तस्विर हम आप तक पहुंचाने लगे इस वक्त आप देसके हमारे सब पीछे बिहार के पुर्वस्तियम और हिंदस्तानी अवाम मोर्चा के राश्ट्रिय ध्यक्ष जीतर राम माजी है वो भी इस भारत बंद को भारत बंद में सम करने की बात कर रहे हैं बात करते हैं कि यह नहीं लागू करेंगे लेकिन इन पी आर पर्थम सिर्ड़ी है इन आर्ची का इसलिए और फिर आज आरक्षन जो हमारा मौली का धिकार है उसको यहां का सुप्रीम कोट कहा कि हमारा आरक्षन मौली का धिकार नहीं है और यहां का जज प्रधान मंतरी को भगवान मानने को लिए भासन देता है यह सारी बात ने इसी है जो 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 मर्यादा है उसको तार-तार कर रहे हैं समीधान को हमारा खत्म कर रहे हैं वैसी प्रिशिति में हम लोगों को कोई भी कल्प नहीं है कि सान्ती पुर्म अंदोलन करें आज सान्ती पूर्म अंदोलन पर हम लोग उत्रे हुए हैं अगर इसके बाद भी शीये बापस नहीं होगा इन पी आर लागू करने की बात नहीं छोड़ेंगे तो बैसी प्रेश्टिती में हमारा आरक्षन का मामला को मौली का धिकार जब तक नहीं मानेंगे तब तक हम लोग और गंभीर अंदोलन करने को हम लोग सोचा है अंदोलन लगातार जारी रहेगा अब होगा इसके बाद विचार करेंगे आज के अंदोलन होता है दूसरे देशों में भी तो उसको बुला कर बात करते हैं और समस्या का हल निकालते हैं लेकिन ये सरकार तो एदम बहुमत के गरूर में है और समझते हैं कि जो हम कर रहे हैं वो ठीकी कर रहे हैं लेकिन वो जितना बात कर रहे हैं इंदुस्तान को तोड़ उससे अच्छा नहीं कि थोड़ा दिन तकलीफ सहले लोग लेकिन जनता के दोरा आज जो समर्थन मिल आए तो उनके कान पर जूरेंगेगी तो निश्चित रूप में सारे काम वो जो कर रहे हैं वो बापस हुआ है जनतंत में मानना चाहिए और जनतंत में अगर नहीं इस लिए लार्म है लगं किया जा रहा है उनको सरसेcit किया जारा है तो आप देख सकते हैं पर्टना में जितना माजी सरक उतर चुके हैं भारत बंद गरत कर कर ranked कि मामले को लेकर नथरान को दे निन हम यह कर उसको समर्थन दे रहे हैं बिहार के तमाम जो राजनीतीक दल है विपक्ष में जो हैं वो सब समर्थन कर रहे हैं इसी करी में जीतना माजी भी पटना के डाक बंगला चौराहा पर सरक पर बैठ चुके हैं तो देखने वाली बात होगी कि इस भारत बंद का कितना आसर होता है बिहार के राजनीती पे और क्या सरकार इस मामले को लेकर हैसला कुछ लेती है तुमाम चियों से हम आपको अपडेट करा रहे हैं अगर आपने अब तक मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जड़ सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद कर दो